अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं Arzoo Ansari आज के इस नई वीडियो में आप लोगों को Ramzan Ke Mahine Ki Fazilat बताऊंगी। मगर उससे पहले ramzan के मुबारक महीने में आप लोगों को तरावीह की नमाज़ पढ़ना चाहिए और ramzan के पूरे रोज़े ज़रूर रखना चाहिए। तो अगर आप लोग तरावीह की नमाज़ सीखना चाहते हैं कि औरतें किस तरीके से पढ़ें तो स्टेप बाय स्टेप और प्रैक्टिकल वीडियो मैं बना चुकी हूँ, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं, मगर इस वीडियो को पूरा देखने के बाद। तो नंबर एक पर है ramzan ul mubarak तमाम महीनों का सरदार है। ये महीना साल के तमाम महीनों का सरदार है। हदीस में है अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वआलिही वसल्लम का ये इरशाद है, ramzan ul mubarak तमाम महीनों का सरदार है और हुर्मत के एतबार से ज़िलहिज्जा सबसे ज़्यादा अज़मत वाला है। नंबर दो पर है ramzan ul mubarak सबसे बेहतर और अफजल महीना है। एक रिवायत में हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वआलिही वसल्लम का इरशाद है, मुसलमानों पर कोई ऐसा महीना नहीं गुजरा जो ramzan से बेहतर हो और मुनाफिकीन पर कोई ऐसा महीना नहीं गुजरा जो ramzan से ज़्यादा बुरा हो। नंबर तीन पर है ramzan कुरान के नाजिल होने का महीना है। इसी महीने में कुरान शरीफ नाजिल हुआ, जिसके बारे में कुरान का इरशाद है, ramzan का महीना ही वो महीना है जिसमें कुरान शरीफ नाजिल हुआ। सिर्फ यही नहीं बल्कि जितने भी मुक़द्दस किताबें नाजिल हुईं सब इसी महीने में नाजिल हुईं। नंबर चार पर है ramzan ul mubarak में आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वआलिही वसल्लम ने फरमाया, जब ramzan का महीना दाखिल होता है तो आसमान के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, मतलब रहमतों के नाजिल होने के लिए आसमान के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। नंबर पाँच पर है ramzan रहमतों वाला महीना है। वैसे तो पूरे महीने रहमत नाजिल होती रहती है, लेकिन इस महीने के पहले अशरे यानी पहले दस दिन हदीस के मुताबिक ज़्यादा रहमतें नाजिल होती हैं, क्योंकि वो अशरा ही रहमतों वाला है। नंबर छः पर है ramzan के महीने में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वआलिही वसल्लम ने फरमाया, ramzan ul mubarak की पहली रात में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और उसका कोई दरवाज़ा बंद नहीं होता और एक पुकारने वाला आवाज़ लगाता है, ऐ खैर के तलब करने वाले मुतवज्जा हो जा और ऐ शर के तलब करने वाले बाज आ जा।
नंबर सात पर है, इस महीने में जहन्नम के दरवाजे बंद हो जाते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वआलिही वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रमज़ानुल मुबारक की पहली शब में जहन्नम के दरवाजे बंद हो जाते हैं और उसका कोई दरवाज़ा खुला नहीं रहता। नंबर आठ पर है, सरकश शैतान और जिन्नात कैद कर दिए जाते हैं। बुखारी शरीफ की रिवायत में है, शयातीन को जंजीरों में जकड़ दिया जाता है। नंबर नौ पर है, रमज़ानुल मुबारक मग़फ़िरत और बख्शिश का महीना है। नंबर दस पर है, रमज़ानुल मुबारक में आमाल का सवाब बढ़ा दिया जाता है। इस मुबारक महीने में नफ्ल का सवाब दूसरे महीनों के फ़र्ज़ के बराबर हो जाता है और फ़र्ज़ का सवाब दूसरे महीनों के सत्तर फ़र्ज़ के बराबर हो जाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वआलिही वसल्लम ने फरमाया, ramzan Ke Mahine में अल्लाह से डरते रहना चाहिए क्योंकि इस महीने में नेकियों के सवाब को इस कदर बढ़ा दिया जाता है जितना ramzan के अलावा किसी और महीने में नहीं बढ़ाया जाता। इसी तरह गुनाह होने के वबाल को भी इस कदर बढ़ा दिया जाता है जितना ramzan के अलावा किसी और महीने में नहीं बढ़ाया जाता। नंबर ग्यारह पर है, ramzan ul mubarak में मोमिन का रिज़्क बढ़ा दिया जाता है। इस महीने की बरकत मोमिन के रिज़्क में भी जाहिर होती है। हज़रत सलमान फ़ारसी की एक लंबी हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वआलिही वसल्लम का ये इरशाद मौजूद है, ramzan ul mubarak वो महीना है जिसमें मोमिन का रिज़्क बढ़ा दिया जाता है और ये एक ऐसी हकीकत है जिसका हर कोई खुली आंखों से तजुर्बा कर सकता है। एक गरीब मुफलिस शख्स को भी ramzan में वो उम्दा और अच्छा खाना नसीब होता है जिसकी कभी कभार उसे साल भर शक्ल देखने को नहीं मिलती। ये सब यकीनन इसी महीने की बरकतें हैं जो अल्लाह ताला हर ईमान वाले को नसीब फरमाता है। अल्लाह हमें इस मुबारक महीने की रहमतों और मग़फ़िरतों का कुछ हिस्सा हमें भी अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को इस वीडियो से इल्म हासिल हुआ होगा। तो चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम।